नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मौसम अपडेट बिहार यूट्यूब चैनल पर। अभी अभी की बहुत बड़ी अपडेट, संपूर्ण बिहार में मौसम पूरी तरह से बदल चुका है। अगले 24 घंटों के दौरान कई इलाकों पर आंधी तूफान के साथ बारिश की गतिविधियां, अंधड़ और कई जगहों पर ओलावृष्टि की गतिविधियां होने की संभावना है। उसके बारे में आपको ताज़ा अपडेट बताएंगे इस वीडियो में, यानी कि आने वाले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान संपूर्ण बिहार में कई इलाकों पर अंधड़ बारिश और तेज ओलावृष्टि की गतिविधियाँ हो सकती हैं। उसके बारे में आपको सही जानकारी देंगे इस वीडियो में, तो वीडियो को पूरा जरूर देखें। साथ ही दोस्तों इस वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। कमेंट बॉक्स में अपने ज़िले और राज्य का नाम भी जरूर लिखें। बीते 24 घंटों के दौरान उत्तरी बिहार, उत्तर पूर्वी बिहार में कुछ घने बादलों की आवाजाही, सिटपुट जगहों पर हल्की वर्षा की गतिविधियां दर्ज हुई हैं। अधिकांश इलाकों पर मौसम शुष्क रहा, लेकिन दोस्तों अब आने वाले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान बिहार के उत्तर मध्य भागों से लगाकर दक्षिणी पूर्वी भागों तक बादलवाई, कुछ धूप छांव की गतिविधियां और कोहरे की गतिविधियां बनी रहेगी। हल्की वर्षा कुछ इलाकों पर बन सकती है, जिसमें जमुई, बांका, भागलपुर, कटिहार, पूर्णिया, अररिया, किशनगंज, साथ में जो उत्तर पश्चिम भाग हैं, पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, सीतामढ़ी, शिवहर से लगाकर गोपालगंज, भभुआ, रोहतास से लगाकर जो मध्य भाग है, यहाँ पर भी बादल बन सकते हैं। सिटपुर जगहों पर हल्की वर्षा होने की संभावना है। आने वाले चार पाँच दिनों के दौरान बिहार के कई भागों पर बादलों की आवाजाही और कोहरे की गतिविधियों के बीच में हल्की वर्षा की गतिविधियां भी दर्ज होगी। और दोस्तों अंधड़ की गतिविधियां भी आगामी दिनों में डब्ल्यूडी के प्रभाव से बिहार के कई भागों पर संभावना बन रही है। तो कुल मिलाकर सर्दी की गतिविधियां फिलहाल बिहार के अधिकतर जगहों पर बनी रहेगी। हाड़ कंपाने वाली ठंड उत्तरी बिहार, उत्तर पश्चिम बिहार में दर्ज होगी और कुछ इलाकों पर बारिश की गतिविधियां भी डब्ल्यूडी के प्रभाव से जनवरी के अंतिम दिनों से लगाकर फरवरी के शुरुआती दिनों में देखने को मिलेगी। संपूर्ण बिहार में मौसम पूरी तरह से बदल जाएगा। घने बादल कई जगहों पर छाएंगे और हल्की वर्षा, कुछ इलाकों पर तेज बारिश होगी। आगे की अपडेट हमारे चैनल पर लगातार दी जाएगी। आप जुड़ रहे मौसम अपडेट बिहार यूट्यूब चैनल पर। इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।